बिनिया एक दस साल की लड़की थी जो मसूरी में अपने भाई बिज्जू और अपनी माँ के साथ रहती थी। बिनिया और बिज्जू स्कूल भी जाते थे और घर आकर अपनी गाय को घास चराने भी ले जाते थे। उनके पास दो गायें थी, एक गाय का नाम नीलू था और दूसरी गाय का नाम गौरी। जब बिज्जू के एग्ज़ाम से स्टार्ट हो गए तो वो बिनिया के साथ गाय चराने नहीं आया। बिनिया अकेले ही दोनों गाय को लेकर पहाड़ पर चली गई। वो पहले भी कई बार गाय को चराने अकेले जाती रहती थी, बल्कि उसे अकेले ही जाना अच्छा लगता था क्योंकि वो उनके साथ दूर दूर घूमने जाती थी। लेकिन बिज्जू उनकी पूंछ पकड़कर उन्हें वापस खींच लिया करता था। एक दिन बिनिया जंगल में बहुत दूर निकल गई। वहीं पर उसे कुछ टूरिस्ट दिखे जो किसी दूसरे बड़े शहर से मसूरी घूमने आए हुए थे। वो वहीं बैठकर खाना खा रहे थे। वहाँ जो औरत थी, उसके पास एक बहुत ही खूबसूरत Blue Umbrella था। बिनिया ने जब वो Blue Umbrella देखा तो उसको वो बहुत पसंद आया। वो उस Blue Umbrella को देखती ही रह गई, मानो उसने बिनिया पे कोई जादू कर दिया हो। तभी उस औरत ने बिनिया को देख लिया। बिनिया ने गले में एक नेकलेस पहना हुआ था, जिसमें बाघ का नाखून लगा हुआ था। बिनिया ने ये बाघ का नाखून लकी चार्म की तरह पहना हुआ था। उस औरत को ये बाघ का नाखून पसंद आ गया। उसे पता था कि ऐसी चीजें बाजार में भी नहीं मिलती हैं, इसलिए उसने बिनिया से वो नेकलेस मांगा तो बदले में बिनिया ने उस औरत से उसका छाता ले लिया। बिनिया वो छाता पाकर बहुत खुश हुई। बिनिया उस छाते को अपने पास ही रखती थी। वो जहां भी जाती उसे अपने साथ ले जाती, चाहे वो गाय को घास चराने जा रही हो या चाय की दुकानों पर दूध बेचने। ऐसे ही एक चाय की दुकान टिहरी रोड पर भी थी जो राम भरोसा की थी। बिनिया जब उस दुकान पे गई तो उस दुकानदार को उसका छाता बहुत अच्छा लगा। उसने कहा, बिनिया ये छाता तो बहुत सुंदर है, ये तुम मुझे दे दो और इसके बदले मैं तुम्हें पंद्रह रुपये दूंगा। लेकिन बिनिया ने पैसे लेने से मना कर दिया। कुछ देर बाद बिनिया एक पेड़ के नीचे जाकर सो गई। उसने वो छाता खोलकर अपने पास ही रखा हुआ था। तभी तेज हवा चली और छाते को अपने साथ उड़ाकर ले गई। अचानक से बिनिया की आंख खुली। उसने देखा कि छाता हवा में उड़ा जा रहा है। बिनिया छाता पकड़ने के लिए उसके पीछे बहुत तेज दौड़ी, लेकिन वो उससे दूर जाता रहा। तभी सामने एक सौ मीटर गहरी खाई आई जिसमें नीचे पानी बह रहा था। बस वहां खाई में एक चेरी का पेड़ था जो ऊपर तक आ रहा था, जहां बिनिया खड़ी थी। इस पेड़ के नीचे वो छाता भी अटका हुआ था। बिनिया को पहाड़ों से डर नहीं लगता था, इसलिए वो पेड़ की डाल पर चढ़ गई और धीरे धीरे नीचे उतरना शुरू किया। उसने छाता पकड़ लिया और उसे लेकर ही ऊपर आई। छाते में कांटे लगकर कुछ छेद हो गए थे, लेकिन बिनिया को वो छाता अभी भी उतना ही प्यारा था। बिनिया की माँ ने छाते में हुए छेदों को कपड़ा लगाकर सिल दिया और वो छाता अब भी बहुत अच्छा दिखता था। गांव के सभी लोग बिनिया से जलने भी लगे थे। वो सोचते थे कि इसके पास कितना अच्छा छाता है और हमारे पास बस वही काले रंग का छाता है। वो बोलते कि ये छाता बहुत छोटा और हल्का है और ये बस एक दिखावे की चीज़ ही है, लेकिन अंदर ही अंदर वो लोग भी इस छाते को पाना चाहते थे। कुछ टाइम बाद छाते का रंग थोड़ा हल्का पड़ गया था, लेकिन वो अब भी दिखने में बड़ा अच्छा लगता था।
स्कूल की गर्मियों की छुट्टियाँ पड़ी तो दुकानदार राम भरोसा ने एक लड़के को दुकान पे काम करने को रख लिया। उस लड़के का नाम था राजा राम। एक दिन बिनिया दुकान के आगे से गुजरी, काश ये छाता मेरे पास होता। मैं ये छाता अपनी दुकान में रखता और सबको दिखाता। सब लोग मेरी तारीफ़ करते। राजा राम ने कहा, मैं बिनिया से ये छाता चुरा के आपको दे सकता हूँ, लेकिन इसके बदले में आपको मुझे तीन रुपये देने होंगे। राम भरोसा ने कहा, ठीक है, छाता ला दो, मैं तुम्हें पैसे दे दूँगा। बिनिया एक दिन गाय को घास चराने उसी जगह गई हुई थी, जहाँ उसे वो टूरिस्ट मिले थे जिन्होंने उसे छाता दिया था। बरसात का मौसम था, इसलिए अब वहाँ पर कोई नहीं था। उसने अपना छाता नीचे रख दिया और स्याही के कांटे उठाने लगी। राजाराम उसका पीछा कर रहा था। मौका देखते ही उसने छाता उठाया और वहाँ से भागा। लेकिन बिनिया ने उसके पैरों की आवाज़ सुन ली थी। वो भी उसके पीछे भागी। वो पहाड़ी से नीचे की तरफ़ भाग रहे थे। तभी बिनिया को बिज्जू दिखा, जो नीचे से ऊपर आ रहा था। बिनिया ने उसे कहा, वो लड़का मेरा छाता चुराकर भाग रहा है। बिज्जू ने उस लड़के को पकड़ लिया और उसे पीटने लगा। राजा राम बोला, मुझे जाने दो, मैं तो राम भरोसा की दुकान पे काम करता हूँ। राम भरोसा ने मुझे ये छाता चुराने को कहा था। उसने कहा था कि अगर तुमने ये छाता चुराकर मुझे नहीं दिया तो मैं तुम्हें नौकरी से निकाल दूँगा। ये बात सारे गाँव में फैल गई। लोगों ने राम भरोसा की दुकान पर आना बंद कर दिया था। गाँव के बच्चे उसे चोर चोर कहकर चिढ़ाने भी लगे थे। राम भरोसा को अब पैसों की कमी भी होने लगी थी, इसलिए उसने राजा राम को भी नौकरी से निकाल दिया था। वो सारा दिन दुकान में अकेले ही बैठा रहता था और अब उसकी तबीयत भी खराब रहने लगी थी। बिनिया जब भी उसकी दुकान से निकलती तो अपना छाता बंद कर लेती। राम भरोसा की ये हालत उसके अपने लालच की वजह से हुई थी, लेकिन फिर भी बिनिया को बुरा लगता था कि मेरे छाते की वजह से राम भरोसा को यह सब सहन करना पड़ रहा है। गाँव के सभी लोग मुझसे जलने भी लगे हैं। क्या मेरे लिए ये छाता ज़रूरी है या सभी गाँव वालों के साथ मिलजुल कर रहना? एक दिन बिनिया दस पैसे लेकर राम भरोसा की दुकान पर आई और उसने खाने के लिए टॉफी मांगी। बहुत दिनों बाद उसकी दुकान पर कोई कस्टमर आया था। उसने सोचा बिनिया उसका मज़ाक उड़ाने आई है, लेकिन बिनिया ने टॉफी ली और छाता दुकान में ही रखकर चले गई। राम भरोसा छाता खोलकर उसके नीचे खड़ा हो गया। उसके दुकान के ऊपर टिन शेड थी तो ना तो वहाँ धूप आती थी और ना ही बारिश। ये छाता उसके किसी काम का नहीं था। उसने सोचा कि ये बात गाँव में किसी को नहीं पता कि बिनिया खुद ये छाता मेरे दुकान में रखकर गई है। अगर किसी ने देख लिया तो सब लोग मुझे फिर चोर बोलेंगे। इसलिए वो छाता लेकर दौड़ा दौड़ा गया और बिनिया को बोला, बिनिया, तुम ये छाता मेरे दुकान में भूल गई थी, लो, इसे रख लो। बिनिया ने कहा, मुझे ये छाता अब नहीं चाहिए, इसे आप ही रख लीजिए। ऐसा कहकर बिनिया वहाँ से चली गई। इसके बाद राम भरोसा ने सब गाँव वालों को बता दिया कि ये छाता बिनिया ने उसे गिफ्ट में दिया है। लोगों ने राम भरोसा को कहा कि बस अपनी दुकान में बैठे ना रहा करो, ये छाता लेकर बाहर भी निकला करो। जब राम भरोसा ने ऐसा किया तो उसकी बीमारी भी ठीक हो गई और वो हेल्दी फील करने लगा। वो छाते को अपनी दुकान के बाहर ही खोलकर रख देता था। अगर गाँव में किसी को छाते की ज़रूरत होती तो वो ले लिया करता था।
अब वो छाता किसी एक का नहीं, बल्कि सब गाँव वालों का था। अब गाँव वाले भी उसकी दुकान पर सामान लेने फिर से आने लगे थे। बिनिया और बिज्जू भी टॉफी और मिठाई लेने वहाँ आते और राम भरोसा उन्हें हर बार थोड़ी ज़्यादा मिठाई ही दिया करता था। राम भरोसा ने कद्दू की बेल अपनी दुकान की छत पर चढ़ाई हुई थी। एक रात एक भालू खाना ढूंढते हुए राम भरोसा की दुकान पर चढ़ गया और एक कद्दू खा गया। वो छत टिन की थी तो उसमें भालू का नाखून फंस गया और टूटकर नीचे गिर गया। अगली सुबह जब राम भरोसा दुकान आया तो उसे भालू का वो नाखून मिला। वो तभी सुनहार के पास गया और उसे एक चेन में डलवा कर ले आया। शाम को जब बिनिया उसकी दुकान के सामने से गुजरी तो राम भरोसा ने उसे आवाज़ देकर कहा, बिनिया, इधर आओ, ये देखो मेरे पास तुम्हारे लिए क्या है। ये भालू का नाखून है और ये तुम्हारे लिए बाघ के नाखून से भी ज़्यादा लक्की होगा। बिनिया ये नाखून पाकर बहुत खुश हुई और गाने गाते हुए अपने घर चली गई। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Thank you for watching and please subscribe.